सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का खेलकूद संबंधित बेहद और बेहद महत्वपूर्ण जी के प्रश्नों के इस पार्ट थ्री में। तो फाइनली जो है हमने आप सभी से कहा था कि मैं आपको ये क्लास तीन पार्ट में प्रोवाइड करूंगा, जो कि ये आज का ये फाइनल पार्ट है। और उसमें मैंने कहा था कि आपको हंड्रेड क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए जाएंगे जो कि स्पोर्ट्स संबंधित होंगे और ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बेहद और बेहद महत्वपूर्ण होंगे, जो कि हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो फाइनली जो है अब हमें क्या करना है, इस पार्ट थ्री में हम लोग जो है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी से लेकर के क्वेश्चन नंबर हंड्रेड तक सारे क्वेश्चंस देखेंगे। बाकी के दो पार्ट में हमने सिक्सटी क्वेश्चंस देखे थे, यदि वो दो पार्ट आपने नहीं देखा है तो ऊपर मैंने आई बटन में लिंक दे दिया है, जाकर के उन दो पार्ट को देख लीजिए जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। तो चलिए फटाफट आज के इस क्लास को शुरू करते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए क्वेश्चन को देखना शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसके पार्ट टू का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन था, यही क्वेश्चन था, आप देख सकते हैं, जो कि पार्ट थ्री के लिए हम लोगों ने जो है यहीं पे इस वीडियो को एंड किया था। तो एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। बाकी जो लोग डेली क्लासेस देखते हैं उनको तो पता ही होगा क्या क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या था, गोल्फ का खेल मैदान जो है क्या कहलाता है। तो गोल्फ का खेल मैदान क्या कहलाता है, उसको हम लोग कोर्स बोलते हैं, ठीक है। फिर पूछ रहा है जो गोल्फ छेद का व्यास कितना होता है, ठीक है, जो गोल्फ का छेद होता है, ठीक है, जिसमें गेंद जो है लुढ़काई जाती है, उसका व्यास कितना होता है, 4.50 इंच होता है। कितना है, 4.50 इंच होता है उसका व्यास। अगला क्वेश्चन है, ग्राउंड स्ट्रोक शब्द किस खेल से संबंधित है। तो ग्राउंड स्ट्रोक शब्द किस खेल से संबंधित है, टेबल टेनिस से। देखिए जो ये संबंधित शब्द है ना, किस खेल से संबंधित शब्द है, ये सबसे अधिक पूछा जाता है। तो ऐसे प्रश्न जहां भी मिल रहे हैं उनको तो बिल्कुल नोट करते हुए चलिए, ठीक है। एक एक जो है आपके शिफ्ट में दो दो तीन तीन ऐसे क्वेश्चन स्पोर्ट्स से संबंधित होते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, ग्रेट डिलेयर उपनाम से कौन क्रिकेट जो है अंपायर चर्चित हैं। तो ग्रेट डिलेयर के उपनाम से जो है कौन क्रिकेट अंपायर चर्चित है, डिकी बर्ड। क्या नाम है, डिकी बर्ड, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपका, चक्कर शब्द किस खेल से संबंधित है, ये भी देख लीजिए, ये भी बेहद महत्वपूर्ण है। तो चक्कर शब्द किस खेल से संबंधित है, पोलो खेल से, ठीक है। और जैसा कि मैंने आप सभी से कहा था कि एक नोट बनाते हुए चलिए, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं अलग से करा रहा हूँ उन सबको नोट करते हुए चलिए। तो उम्मीद करता हूँ कि जो है जितने भी हंड्रेड क्वेश्चन आज मैं करा रहा हूँ सब लोग जो है हंड्रेड पूरे के पूरे नोट कर चुके होंगे। अगला प्रश्न आपका, चमत्कारी सचिन पुस्तक के लेखक कौन है। तो चमत्कारी सचिन पुस्तक के लेखक कौन है, लोकेश थानी। नाम याद कर लीजिएगा, कौन है, लोकेश थानी। अगला प्रश्न आपका, चाइना कप किस खेल से संबंधित है, बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो आपका चाइना कप है वो जिम्नास्टिक से संबंधित है। किस खेल से संबंधित है, जिम्नास्टिक से, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, चिरंजीवी मिल्खा सिंह किस खेल से संबंध संबंधित खिलाड़ी हैं। तो चिरंजीवी मिल्खा सिंह किस खेल से संबंधित जो है खिलाड़ी हैं, ये आपके गोल्फ से संबंधित है, ठीक है। सिर्फ मिल्खा सिंह नहीं है, देख लीजिएगा, ठीक है। क्या है, चिरंजीवी मिल्खा सिंह किस खेल से संबंधित खिलाड़ी हैं, गोल्फ से, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है, चीन का राष्ट्रीय खेल क्या है। तो चीन का राष्ट्रीय खेल क्या है, टेबल टेनिस। कई बार पूछा जा चुका है आपके एग्जाम में। अगला प्रश्न है, चेकमेट किस खेल से संबंधित है, शतरंज से। ये भी आपके एग्जाम में कई बार, एक बार नहीं दस बार से ऊपर पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, चेज फ्रीजो एवं पोन शब्द किस खेल से संबंधित है। देखिए बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप लोग खो खो खेले होंगे जरूर, ठीक है। बेहद जो है प्रसिद्ध खेल है ये खो खो। तो इसमें कौन कौन से शब्द यूज किए जाते हैं? चेज, फ्रीजो और पोन, ठीक है, ये तीनों शब्द किस खेल से संबंधित हैं? खो खो से। अगला प्रश्न आपका, जस्टिन हेनिन हार्डिन किस खेल से संबंधित हैं? तो जस्टिन हेनिन हार्डिन किस खेल से संबंधित हैं? सॉरी, किस देश से संबंधित हैं? कहाँ से हैं? बेल्जियम से हैं। कहाँ से हैं? बेल्जियम से, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, गोल्डन गर्ल किस भारतीय खिलाड़ी की आत्मकथा है? बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक बार नहीं दस बार से ऊपर पूछा जा चुका है आपके एग्जाम में। पीटी उषा की आत्मकथा क्या है? भारतीय खिलाड़ी हैं, ठीक है, गोल्डन गर्ल इनकी आत्मकथा है, ठीक है, पीटी उषा जी की जो है आत्मकथा है गोल्डन गर्ल पुस्तक, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, जोशना चिनप्पा किस खेल से जुड़ी हैं? तो जोशना चिनप्पा किस खेल से जुड़ी हैं? स्क्वेश, स्क्वेश से। किससे? स्क्वेश से, ठीक है, याद कर लीजिएगा। क्या नाम है खेल का? स्क्वेश। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है, टाइगर वुड्स किस खेल के, किस देश के गोल्फ खिलाड़ी हैं? तो टाइगर वुड्स किस देश के गोल्फ खिलाड़ी हैं? यूएसए के। कहाँ के? यूएसए के। अगला बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, टू हेल विद हॉकी नामक पुस्तक की रचना किस हॉकी खिलाड़ी ने की है? तो टू हेल विद हॉकी नामक पुस्तक की रचना किस हॉकी खिलाड़ी ने किया है? असलम शेर खान ने किया है। सब कुछ याद करते हुए चलिएगा, देख लीजिए। अगला प्रश्न है, टेनिस के किन स्पर्धाओं को ग्रैंड स्लैम स्पर्धाएं कहा जाता है? तो टेनिस के किन स्पर्धाओं को जो है ग्रैंड स्लैम स्पर्धा कहा जाता है? देख लीजिए, ऑस्ट्रेलियाई ओपन, फ्रेंच ओपन और विंबलडन, ठीक है, याद कर लीजिएगा। क्या है? विंबलडन, ऑस्ट्रेलियन ओपन और फ्रेंच ओपन, ठीक है, इन तीनों को नाम याद कर लीजिएगा। क्या है, एक बार फिर क्वेश्चन देख लीजिए, टेनिस के किन स्पर्धाओं को ग्रैंड स्लैम स्पर्धाएं कहा जाता है? किसको किसको? ऑस्ट्रेलियाई ओपन, फ्रेंच ओपन और विंबलडन, ठीक है, याद कर लीजिएगा, विंबलडन। अगला प्रश्न आपका, टेनिस को एशियाई खेलों में किस वर्ष शामिल किया गया? तो टेनिस को एशियाई खेलों में किस वर्ष शामिल किया गया? ये टोक्यो का जो खेल हुआ था, टोक्यो में जो हुआ था उन्नीस सौ अंठावन में, उसी समय ये शामिल किया गया, ठीक है, उन्नीस सौ अंठावन में, जो कि उन्नीस सौ अंठावन में एशियाई खेल कहाँ पे हुए थे? जापान, टोक्यो। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आपका, टेनिस में लव का क्या मतलब है? तो टेनिस में लव का क्या मतलब है? स्कोर जीरो, ठीक है, क्या बोलते हैं? टेनिस में लव का मतलब हुआ स्कोर जीरो है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, टेबल टेनिस सर्वप्रथम कहाँ खेला गया? तो जो आपका टेबल टेनिस है वो सर्वप्रथम लंदन में खेला गया था अठारह सौ अस्सी ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, एक एक प्रश्न आप सभी के लिए मैंने बेहद जो है मेहनत से तैयार किया है, तो उम्मीद करता हूँ एक एक प्रश्न आप देखते हुए और याद करते चलेंगे। अगला प्रश्न है, टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले विश्व के तीसरे गेंदबाज कौन है? अनिल कुंबले, ठीक है। अगला प्रश्न है, डिग पास किस खेल से संबंधित है? बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो डिग पास शब्द किस खेल से संबंधित है? वॉलीबॉल से। किस खेल से? वॉलीबॉल से। अगला प्रश्न है, डियागो मैराडोना किस खेल से जुड़े हैं? तो डियागो मैराडोना किस खेल से जुड़े हैं? फुटबॉल के खिलाड़ी हैं, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, डीवी देवधर किस खेल से संबंधित हैं? तो डीवी देवधर किस खेल से संबंधित हैं? क्रिकेट से। अगला बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न, डोनाल्ड ब्रेडमैन किस खेल के महान खिलाड़ी थे? तो डोनाल्ड ब्रेडमैन किस खेल के महान खिलाड़ी थे? क्रिकेट के, ठीक है, याद कर लीजिएगा।
अगला बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि दस बार से ऊपर आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, डुएट शब्द किस खेल से संबंधित है? तो जो आपका डुएट शब्द है वो पहले तो लॉन टेनिस से जुड़ा है तथा अमेरिकन ओपन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो किस किस खेल से संबंधित है? Lawn tennis and American open, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है आपका, थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो थॉमस कप जो है आपका, ये आपका बैडमिंटन से संबंधित है। कई बार आपके एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है, दूसरे अफ्रो एशियाई खेल का आयोजन कहाँ किया गया? तो दूसरे अफ्रीकाई जो है एशियाई खेल का आयोजन कहाँ किया गया था? तो दूसरे एफ्रो एशियाई खेल का आयोजन किया गया था अल्जीरियर्स में, ठीक है, याद कर लीजिएगा कहाँ पे? अल्जीरियर्स में। अगला बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, नॉकआउट किस खेल से संबंधित है? ये आपका मुक्केबाजी से संबंधित है, दस बार से ऊपर आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, नायडू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? यह भी कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो नायडू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? शतरंज से। अगला बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न आपका, नेटबॉल में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो नेटबॉल में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? सात खिलाड़ी होते हैं टोटल, याद कर लीजिएगा। अगला बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न, नेटवेस्ट ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो जो आपका नेटवेस्ट ट्रॉफी है ये आपका क्रिकेट से संबंधित है। किस खेल से संबंधित ट्रॉफी है? क्रिकेट से। अगला बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न देखिए, नेताजी सुभाष चंद्र राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये आपका पटियाला में स्थित है। कहाँ पे है? पटियाला में, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न, पहली महिला बैडमिंटन खिलाड़ी अर्पणा पोपट ने कौन सा खिताब जीता था? तो पहली महिला बैडमिंटन खिलाड़ी अर्पणा पोपट ने कौन सा खिताब जीता था? फ्रेंच ओपन बैडमिंटन का खिताब जीता था, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, पलगट सिंह किस खेल के प्रसिद्ध भारतीय खिलाड़ी थे? तो जो आपके पलगट सिंह थे वो हॉकी के प्रसिद्ध भारतीय खिलाड़ी थे, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, परिमार्जन नेगी ने किस खेल में विशिष्टता दिखाई है? तो परिमार्जन नेगी ने जो है किस खेल में विशिष्टता दिखाई है? शतरंज में, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, पहली बार बास्केटबॉल किस वर्ष और कहाँ खेला गया था? तो पहली बार बास्केटबॉल अठारह सौ इक्यानवे इक्यानवे ईस्वी में यूएसए में खेला गया था, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपका, ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक पदक जीतने वाला रिकॉर्ड किसके नाम है? तो ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक पदक जीतने वाला रिकॉर्ड किसके नाम है? माइकल फेल्प्स के नाम, जो कि अमेरिकी तैराक हैं, ठीक है, याद कर लीजिएगा। किसके नाम है? माइकल फेल्प्स के, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, उसेन बोल्ट जो कि जमैका का संबंध किस खेल से है? तो उसेन बोल्ट का संबंध जो है किस खेल से है? एथलेटिक्स है, ठीक है, दौड़ से संबंधित है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, लियोनेल मेसी किस खेल के फुटबॉल के, किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी हैं? तो जो आपके लियोनेल मेसी हैं, यदि आप इनको नहीं जानते हैं तो आप जो कुछ नहीं जानते हैं, ठीक है, क्योंकि ये अर्जेंटीना के बेहद जो है फेमस फुटबॉल खिलाड़ी हैं, याद कर लीजिएगा, ठीक है। क्या नाम है? लियोनेल मेसी, ठीक है, याद कर लीजिएगा। लास्ट प्रश्न देख लेते हैं जो कि हमारे लिए बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमेशा याद रखना है आपको। प्रश्न देख लीजिए क्या है, सचिन तेंदुलकर का वनडे क्रिकेट में कितने रनों, शतकों व अर्धशतकों का विश्व रिकॉर्ड है? बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, देख लीजिएगा। किसमें, सिर्फ किसमें पूछ रहा है? वनडे क्रिकेट में पूछ रहा है, ठीक है। तो सचिन तेंदुलकर का वनडे क्रिकेट में जो है कितने रनों, शतकों व अर्धशतकों का विश्व रिकॉर्ड है? तो इन्होंने जो है अब तक जितने भी वनडे क्रिकेट खेले हैं, टोटल वनडे क्रिकेट का रन मिला के इन्होंने जो है अट्ठारह हज़ार चार सौ छब्बीस रन मारे हैं, जिसमें से उनचास शतक थे और छियानवे जो है अर्धशतक हैं, ठीक है, याद कर लीजिएगा। फिर एक बार देख लीजिए, सचिन ने जो है अब तक जितने भी वनडे क्रिकेट खेले हैं, ठीक है, सचिन तेंदुलकर जी ने, उसमें से जो है इन्होंने टोटल अट्ठारह हज़ार चार सौ छब्बीस रन बनाए हैं, जिसमें से इन्होंने जो है टोटल उनचास शतक लगाए हैं और छियानवे अर्धशतक लगाए हैं। सो फाइनली ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था और आप देख सकते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कैसे क्वेश्चन थे। तो फाइनली उम्मीद करता हूँ आप इन सारे क्वेश्चंस को नोट कर लिए होंगे। यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, जाकर के टेलीग्राम से आप ले सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं एक नए पार्ट में एक नए टॉपिक के साथ में, कुछ बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न वहाँ पे जरूर देखेंगे। चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।